आपका स्वागत है आपके अपने चैनल जिसका नाम है morvinandan classes। तो बच्चों एकाग्रता से तैयार हो जाओ। morvinandanclasses आपके लिए लाया है कक्षा 10 का एसएस का चैप्टर नंबर 2, BHARAT KI SANSKRITIK VIRASAT, PARAMPARAEIN, HASTKALA AUR LALITKALAEIN। तो चलो शुरू करते हैं। पार्ट 2, BHARAT KI SANSKRITIK VIRASAT, PARAMPARAEIN, HASTKALA AUR LALITKALAEIN। भारत समृद्ध सांस्कृतिक विरासत वाला देश है जिसमें भौतिक और जैविक विरासत का समावेश होता है। बालक को जन्म के साथ ही माता-पिता के शारीरिक और मानसिक लक्षण मिलते हैं, जिसे जैविक विरासत के रूप में हम जानते हैं। जब घर, जमीन, जागीर या स्थावर जंगम संपत्ति विरासत में मिले तो उसे भौतिक विरासत कहते हैं। उसी तरह मनुष्य अपनी योग्यता, बुद्धि, शक्ति, कला कौशल द्वारा जो कुछ प्राप्त करता है या सर्जन करता है उसे सामान्य रूप से सांस्कृतिक विरासत कहते हैं। उसी तरह समाज जीवन में पूर्वजों द्वारा शुरू की गई परंपराएं, रूढ़ियां, रीति रिवाज और एक विशेष प्रकार की जीवन शैली को भी हम सांस्कृतिक विरासत मानते हैं। इसके उपरांत हम दूसरी चीजें जैसे कि शिक्षा, कृषि, व्यापार, दैनिक जीवन के नीति नियम, उत्सव, मनोरंजन, कला कारीगरी, मान्यता और कौशल का भी समावेश उसमें करते हैं। भारत विश्व का प्राचीन देश है। उसकी उत्तम परंपराओं, सामाजिक मूल्यों, रूढ़ियों, रीति रिवाजों, परिवार व्यवस्था की विशेषता वाले सांस्कृतिक विरासत की देखभाल और संरक्षण करना हमारा कर्तव्य है। प्राचीन भारत की 64 कलाएं जिनमें HASTKALA, कारीगरी, कलाबत्तु हुनर, चित्र, संगीत, नाट्यकला और नृत्यकला इत्यादि को गिना सकते हैं। अपनी प्राचीन मुद्राएं भी मूल्यवान थीं। भूतकाल में विदेशी यात्रियों या आक्रमणकारियों के लिए भारत की समृद्धि आकर्षण का केंद्र थी। आज भारत की सांस्कृतिक विरासत की प्रतीक समान योग विद्या को समग्र विश्व ने स्वीकार किया है और उसके परिणाम स्वरूप समग्र विश्व 21 जून को विश्व योग दिवस के रूप में मनाता है। इस प्रकरण में भारत की विविध प्रकार की कला कारीगरी के विषय में हम परिचय प्राप्त करेंगे। भारतीय कारीगरों का कमाल। भारत की सांस्कृतिक विरासत का सौंदर्य भारतीय कारीगरों और कलाबत्तुओं, जरी काम करने वाले के हुनर पारंगतता में समाया हुआ है। भारत के रंग बिरंगे जीवन को उन्होंने अपनी कला कारीगरी और हुनर उद्योग द्वारा कुशलता से विकसित किया है। गूंथने का काम, काष्ठकला, मिट्टी काम, धातु काम, चित्रकला, चर्म उद्योग, मीना कारीगरी, नक्काशी काम, अकीक और हीरा संबंधी कौशलपूर्ण कारीगरी, शिल्प स्थापत्य, हाथ बुनाई से जुड़ी कारीगरी आदि भारत की विशेष पहचान है। मिट्टी काम कला। मानव जीवन और मिट्टी के बीच बड़ा ही प्राचीन संबंध रहा है। व्यक्ति के जन्म से लेकर मृत्यु तक की यात्रा मिट्टी से जुड़ी रहती है। धातु की खोज नहीं हुई थी तब मनुष्य अधिकांशतः मिट्टी से बनी वस्तुओं का उपयोग करता था, जिनमें मिट्टी के खिलौने, मटके, कुल्हड़ दिए, मिट्टी के चूल्हे तथा अनाज संग्रह की कोठी, बखार वगैरह का समावेश होता है। उस समय घर की दीवारों को भी मिट्टी और गोबर से लीपकर सुरक्षित रखा जाता था। पानी, दूध, दही, छाछ और घी जैसे द्रव पदार्थ भी मिट्टी के बर्तनों में रखे जाते थे। रसोई घर के बर्तन भी मिट्टी के होते थे। लोथल, मोहनजोदड़ो तथा हड़प्पा संस्कृति समय के मिट्टी के लाल रंग के प्याले, मर्तबान, बरनी, रकाबी आदि बर्तन मिले हैं।
कुम्हार के चाक को मिट्टी के काम के लिए प्राचीन भारत का प्रथम यंत्र माना जा सकता है। आज भी नवरात्रि में गरबा अंदर में दीपक हो ऐसा छिद्रों वाला मिट्टी का घड़ा देखने को मिलता है। कच्ची मिट्टी और कच्ची मिट्टी में से पकाए टेराकोटा गए बर्तन तथा वस्तुओं का उत्पादन करने के लिए भारत प्राचीन काल से ही प्रसिद्ध है, जिसका प्रमाण हमें दक्षिण भारत के नागार्जुनकोंडा और गुजरात के लांघना महेसाना से मिले हाथ से बने मिट्टी के बर्तनों के पुराने अवशेषों के आधार पर मिलता है। बुनाई कला। रुई की पूनी में से रेशों को खींचने के साथ ऐंठकर लंबा धागा बनाने की कला को कताई कहते हैं। महात्मा गांधी जी ने कताई बुनाई गृह उद्योग को विशेष महत्व देते हुए आजादी आंदोलन में उसे स्वदेशी और स्वावलंबन के साथ जोड़ करके एक इतिहास बनाया। हाथ बुनाई प्राचीन समय से ही भारत वस्त्र विद्या के क्षेत्र में प्रसिद्ध है। ऐसा कहा जाता है कि ढाका की मलमल का थान अंगूठी में से निकल जाता था और दियासलाई की डिब्बी में भी आ जाता था। कश्मीर सहित भारत में बनने वाला गालीचा, पाटन का पटोला, कांजीवरम और बनारसी साड़ियाँ, राजस्थानी बांधनी जैसे हाथ बुनाई के विशिष्ट कारीगरी के नमूने भारत की पहचान थे। गुजरात में सोलंकी युग के स्वर्णकाल दौरान उस समय की राजधानी पाटन में अनेक कारीगर आकर बसे। उनकी कारीगरी और कौशल के कारण विशेष करके पाटन का पटोला जग विख्यात बना। पाटन की यह कारीगरी लगभग 850 वर्ष से भी अधिक प्राचीन मानी जाती है। अत्यंत अटपटी, जटिल और समय लेने वाली यह कला आज कुछ मर्यादित कारीगरों तक ही सीमित है। पाटन में बनने वाले इस रेशमी वस्त्र को पटोला कहते हैं, जिसमें दोनों तरफ एक ही प्रकार की छाप दिखाई देती है, अतः उसे दोनों तरफ से पहना जा सकता है। ऐसा पटोला कई वर्षों तक फटता नहीं है और रंग भी नहीं जाता है, इसीलिए गुजराती में एक कहावत प्रचलित है कि पड़ी पटोले भात फाटे पर फीटे नहीं। कढ़ाई बुनाई की कला। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के उत्खनन दौरान मिली मूर्तियों और पुतलों के वस्त्रों पर भी कढ़ाई बुनाई का काम देखने को मिला है। भारत में पुरुषों, स्त्रियों तथा बच्चों के वस्त्रों पर कढ़ाई बुनाई करने की कारीगरी भी बहुत प्राचीन है। सिंधु संस्कृति के समय सिंध, सौराष्ट्र और कच्छ के स्त्री पुरुषों के वस्त्रों पर कशीदाकारी देखने को मिली है। इसी तरह कश्मीर का कश्मीरी कशीदा भी प्रसिद्ध है। इसके उपरांत गुजरात के जामनगर, जेतपुर, भुज और मांडवी क्षेत्र बांधनी तथा उसके ऊपर की गई परंपरागत शैली वाली हाथी, पुतली, चौरस, पक्षी, कलश आदि सुंदर डिजाइनों के लिए प्रसिद्ध हैं। कपड़े के ऊपर छपाई और कढ़ाई बुनाई गुजरात के कच्छ, सौराष्ट्र वगैरह प्रदेशों की स्त्रियों का गृह व्यवसाय रहा है। चंदोवा, लता तोरण, चौका, तकिया, मसनद और झूले के उपरांत कई जातियों में पहनी जाने वाली मिर्जई नामक वस्त्र के ऊपर की गई कढ़ाई बुनाई कला की परंपरा आज भी प्रख्यात है। कढ़ाई बुनाई से सजा धुसा, रजाई के ऊपर भौमितिक और विविध आकृति प्रधान कृतियों से युक्त कशीदाकारी भी देखने को मिलती है। कच्छ के बन्नी क्षेत्र में जत जैसी कौम की कशीदाकारी की भी एक अलग पहचान है।
चर्म उद्योग। प्राचीन भारत में मृत प्राणियों के चमड़े का विविध उपयोग होता था। प्राणी की मृत्यु के बाद परंपरागत रूप से चमड़ा तैयार प्रोसेस किया जाता था। कृषि के लिए कुआं से पानी निकालने के लिए पुर चरसा तथा पानी की मशक और पखालों में चमड़े का उपयोग होता था। ढोल, नगारा, तबला जैसे संगीत के साधनों के उपरांत लोहार की धौकनी, विविध प्रकार के जूते और प्राणियों को बांधने के लिए चमड़े का उपयोग होता था। युद्ध में उपयोग की जाने वाली ढाल में भी चमड़े का उपयोग होता था। भारत में चर्म उद्योग का विशिष्ट स्थान था, जिसमें जूते और चमड़े की विविध चीज वस्तुएं जैसे कि चमड़े की कढ़ाई बुनाई वाली जूतियां, चंपले, पस, पट्टा, बेल्ट तथा घोड़े और ऊंट जैसे प्राणियों के पीठ पर रखा जाने वाला सास, पलान, लगाम तथा चाबुक के लिए डोरी भी चमड़े की होती थी। हीरा मोती काम और मीना कारीगरी। भारत के पूर्व, पश्चिम और दक्षिण तीनों दिशाओं में 7,517 किलोमीटर लंबाई वाला समुद्री तट है, जिसके कारण हीरा मोती का उपयोग बड़े पैमाने पर होता रहा है। समुद्री मार्ग की यात्रा करके समुद्र पार के अन्य देशों के साथ व्यापारिक संबंध होने से हीरा मोती का व्यापार भी होता रहा है। भारतीय कारीगरों द्वारा बनाए गए हीरे मोती के आभूषणों की पहले से ही विदेशों में खूब मांग रही है। विश्व विख्यात कोहिनूर और ग्रेट मुगल हीरा भी भारत से मिला था। भारतीय लोग आभूषणों के शौकीन थे। सोने के गहनों के उपरांत श्रीमंत वर्ग, राजा महाराजा और अमीर लोग वैविध्यपूर्ण हीरे मोती के आभूषण पहनते थे। प्राचीन समय में राजा महाराजा, श्रेष्ठी और महाजन लोग भी हीरा, मोती, मानिक, पन्ना, पुखराज, नीलम आदि रत्नों का उपयोग वस्त्राभूषणों की शोभा बढ़ाने के लिए करते थे। राजा महाराजा और बादशाहों के सिंहासनों, मुकुटों, मालाओं और बाजूबंद बनाने में रत्नों का उपयोग होता था। मोती के कलात्मक तोरण, माला, कलश, खिड़की, चौका, पंखा, विवाह के नारियल, घुनघुना, पिछौरी, गेंदरी, बेल्लों के लिए कलात्मक शेहरा, सींगों की झालर आदि बुनाई की कला कारीगरी अद्भुत रही है। संपूर्ण भारत में यह सारी कारीगरी HASTKALA कारीगरी के रूप में परंपरागत ढंग से देखने को मिलती है। सोना, चांदी तथा मीनाकारी की कला कारीगरी में दुनिया भर के देशों में भारत का स्थान अग्रसर है। अपने यहाँ सोना चांदी के अलंकारों, माला, हार, अंगूठी, इयरिंग, कंगन, चाबी का गुच्छा आदि के काम में कुशल और निपुण कारीगर मीना कारीगरी द्वारा लाल, हरा और आसमानी रंग भर करके गहनों की शोभा बढ़ाते हैं। मीना कारीगरी में कुशल कारीगर जयपुर, लखनऊ, दिल्ली, वाराणसी और हैदराबाद में विशेष रूप से हैं। जरी काम। जरी काम में अपना देश प्राचीन काल से प्रसिद्ध है। चांदी और सोने के तार के रूप में जरी बना करके उसका उपयोग कढ़ाई बुनाई कला द्वारा कीमती वस्त्रों को सजाने में होता था। भारत में जरीकॉम की कारीगरी के लिए सूरत प्रसिद्ध है। पानेतर, कन्या को ब्याह के समय पहनाया जाने वाला वस्त्र, साड़ी, घरचोला जैसे वस्त्र परिधान के लिए सूरत के कुशल कारीगर जरी की किनारी लगाकर बेजोड़ काम करते थे। धातु काम। धातु विद्या भी भारत की प्राचीन विद्या है। पाषाण युग के बाद धातु युग में धातु विद्या विकसित हुई। लोथल के कारीगर धातु में से हसिया, बर्मा, छिद्रक, घुमा वाली आरी, आरा और सुई जैसे तांबे एवं कांसे के औजार बनाते थे।
इसी तरह धातु में से औजारों के उपरांत बर्तन, मूर्तियाँ और पात्र बनाए जाते थे। युद्ध के लिए अस्त्र शस्त्र भी धातु में से बनाते थे। सोना चांदी जैसी धातुओं का उपयोग गहने में होता था। तांबा, पीतल और कांसा जैसी धातुओं का उपयोग बर्तन और मूर्तियाँ बनाने में होता था, जबकि लोहे का उपयोग औजार एवं हथियार बनाने में होता था। काष्ठकला। मानव जीवन का संबंध प्रारंभ से ही वृक्ष और जंगलों के साथ जुड़ा रहा है। शुरुआत में ईंधन के रूप में लकड़ी का उपयोग होता था। धीरे धीरे औजारों, भवनों और मकानों के निर्माण में लकड़ी का उपयोग होने लगा। क्रमशः लकड़ी की मूर्तियां, बालकों के लिए खिलौने, गोखा, ताक, खंभे, खिड़की, दरवाजे, अटारी, सिंहासन, कुर्सी, जाली आदि बनने के साथ काष्ठकला नक्काशी का विकास होता रहा। गुजरात में संखेड़ा का फर्नीचर, लकड़ी का झूला तथा ईंट के खिलौने प्रसिद्ध हैं। जड़ाऊ काम। अलंकार और जड़ाऊ काम की कला भारत की एक प्राचीन कला है। भारत के राजा, सम्राट, अन्य शासक और उस समय के श्रीमंत वगैरह जिन स्वर्ण अलंकारों को धारण करते थे, उनमें हीरा, मोती, माणिक आदि प्रमुख थे। इन कीमती रत्नों को गले का हार, बाजूबंद, कड़ा, मुकुट, मातबेंदी, अंगूठी, नथनी आदि में जड़ाकर पहनते थे। विशेष निपुणता वाले कारीगर ऐसी जड़ाऊ कला में सिद्धहस्त थे। राजस्थान का बीकानेर गहने के जड़ाऊ काम के लिए प्रसिद्ध है। अकीक काम। अकीक भारत की कई नदियों के घाटी प्रदेश से मिलने वाला एक कीमती पत्थर है, जिसमें अकीक, चकमक और अर्धपारदर्शक सुंदर लाल पत्थर कार्नेलियन मुख्य है। विशेष करके सिलिका मिश्रित नीले या सफेद रंग केल्सीडोनिक के पत्थरों को अकीक कहते हैं। गुजरात में सूरत और रानपुर क्षेत्रों में भिन्न भिन्न आकार के अकीक के पत्थर मिलते हैं। अकीक के पत्थरों को अलंकारों में जड़ाव काम के लिए खंभात भेजा जाता है। खंभात के कारीगर अकीक के पत्थरों को तराश कर उन्हें विविध अलंकारों में जड़ाव योग्य बनाते हैं अथवा अकीक के पत्थरों की माला या मणका तैयार करते हैं। चित्रकला। विविध कलाओं में चित्रकला का स्थान सर्वोपरि है। चित्रकला रंग और रेखाओं द्वारा कला एवं सौंदर्य का रसपान कराती है। इसमें प्रकृति के जड़ और चेतन स्वरूप में रहे विविध भावों का दर्शन कराने की क्षमता है। लगभग पाँच हजार वर्ष प्राचीन हड़प्पीय संस्कृति के अवशेषों में से भारतीय चित्रकला के प्रमाण मिले हैं। पुरातत्व विभाग के उत्खनन में भी भारत की चित्रकला के नमूने मिलते रहते हैं। पाषाण युग के आदिमानव के गुफा चित्रों में पशु पक्षियों के आलेखन देखने को मिलते हैं। हड़प्पा के लोग मिट्टी के बर्तनों के ऊपर भौमितिक रेखांकन की आकृति और फूल पौधे बनाते थे। मध्य प्रदेश के हाथी, गेंडा, हिरन आदि चित्र उल्लेखनीय हैं। अजंता एलोरा के चित्र भारतीय चित्रकला के बेजोड़ उदाहरण हैं। भारत में पारंपरिक रूप से मांगलिक प्रसंगों पर स्वास्तिक, कलश, गणेश के चित्र बनाने की और कुछ क्षेत्रों में रंगोली बनाने की प्रथा भी बड़ी पुरानी है। भारत की LALITKALA, गायन, वादन, नर्तन और विविध पात्रों की वेशभूषा धारण करके किसी कथा या प्रसंग का अभिनय करना भारतीय संस्कृति की विशेषता रही है। रामायण, महाभारत जैसे महान ग्रंथों और अन्य भारतीय साहित्य के आधार पर मनोरंजन के साथ लोक संस्कार देने का कार्य काफी समय से भारत में चलता रहा है, जिसका विशद अध्ययन रसमय है। संगीत कला, स्वर, ताल और लय की दृष्टि से भारतीय संगीत विश्व के अन्य देशों के संगीत से भिन्न है।
हमारे चार वेदों में से सामवेद संगीत से संबंधित वेद माना जाता है। सामवेद की ऋचाओं को संगीत के साथ तालबद्ध ढंग से गाना होता है। संगीत में गायन और वादन दोनों का समावेश होता है। सा, रे, ग, म, प, ध, नी ये संगीत के मुख्य सात स्वर हैं। अपने संगीत को मुख्य रूप से शास्त्रीय संगीत और लोक संगीत दो भागों में बांट सकते हैं। संगीत के पांच राग हैं, एक श्री, दो दीपक, तीन हींदोल, चार मेघ और पांच भैरवी। ऐसा माना जाता है कि ये पांचों राग भगवान शंकर के मुख से उत्पन्न हुए हैं। प्राचीन भारत में संगीत संबंधी बहुत से ग्रंथ लिखे गए हैं, जिनमें से संगीत मकरंद, संगीत रत्नाकर और संगीत पारिजात का परिचय निम्नानुसार है। एक संगीत मकरंद संगीत शास्त्र के जानकार पंडित नारद ने सन 900 के आसपास संगीत मकरंद नामक ग्रंथ लिखा था, जिसमें 19 प्रकार की वीणा और 101 प्रकार के ताल का वर्णन किया गया है। दो संगीत रत्नाकर संगीत शास्त्र के ज्ञाता पंडित सारंगदेव इस ग्रंथ के रचयिता थे। वे दौलताबाद देवगिरी में रहते थे, इसलिए उत्तर भारत और दक्षिण भारत के संगीत से परिचित थे। पंडित विष्णुनारायण भारत खंडे ने संगीत रत्नाकर को भारतीय संगीत का सर्वश्रेष्ठ प्रमाणभूत ग्रंथ माना है। संगीत के अंगों को समझने के लिए यह ग्रंथ अद्वितीय माना जाता है। तीन संगीत पारिजात पंडित अहोबल ने स 1965 में उत्तर हिंदुस्तानी संगीत पद्धति के लिए इस महत्वपूर्ण ग्रंथ की रचना की थी। उन्होंने विविध रागों का एक महत्वपूर्ण लक्षण बताया है कि सभी राग एक दूसरे से अलग अपना स्वतंत्र अस्तित्व और विशिष्टता रखते हैं। उन्होंने उनतीस प्रकार के स्वरों को बताया है। अलाउद्दीन खिलजी के समकालीन अमीर खुसरो संगीत और शायरी के क्षेत्र में अनेक योगदान के कारण तूती ए हिंद के रूप में प्रसिद्ध थे। पंद्रहवीं और सोलहवीं सदी में भारत में भक्ति आंदोलन शुरू हुआ। उस समय सूरदास, कबीर, तुलसीदास, चैतन्य महाप्रभु, मीरा और नरसिंह मेहता के भजनों और कीर्तनों से देश में भक्तिमय वातावरण बन गया। पंद्रहवीं सदी में स्वामी हरिदास के शिष्य बैजू बावरा और तानसेन जैसी उसी समय की अपने गुजरात की संगीत जोड़ी ताना और रीरी नामक कन्याएं खूब प्रसिद्ध थीं। नृत्य कला। नृत्य शब्द की व्युत्पत्ति मूल संस्कृत धातु नृत्य नृत्य करना पर से हुई है। नृत्य ताल और लय के साथ सौंदर्य की अनुभूति कराने का साधन है। नृत्य कला के आदि देव भगवान शिव नटराज माने जाते हैं। लोगों को नृत्य सिखाने के लिए स्वर्ग से पृथ्वी पर इस कला को सर्वप्रथम नटराज शिव लाए थे, ऐसी मान्यता है। भारत के शास्त्रीय नृत्य के प्रकारों में भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, कथक, कथकली, ओडिशी और मणिपुरी मुख्य हैं। भरतनाट्यम का उद्भव स्थान तमिलनाडु राज्य का तंजावुर जिला माना जाता है। भरत मुनि रचित नाट्यशास्त्र और नंदीकेश्वर रचित अभिनव दर्पण, ये दोनों ग्रंथ भरतनाट्यम के आधार स्रोत हैं। मृणालिनी साराभाई, गोपी कृष्ण के उपरांत फिल्म क्षेत्र की मशहूर अभिनेत्री वैजयंतीमाला और हेमा मालिनी ने भी प्राचीन भारत की इस विरासत को जीवित रखा है। कुचिपुड़ी नृत्य शैली। इस नृत्य की रचना पंद्रहवीं सदी के दौरान हुई है। मुख्य रूप से स्त्री सौंदर्य के वर्णन पर आधारित और स्त्रियों तथा पुरुषों दोनों द्वारा किए जाने वाले कुचिपुड़ी नृत्य में भारतीय नृत्य की बुनियादी मुद्राओं को शामिल कर लिया गया है।
यह आंध्र में विशेष रूप से प्रचलित है। गुरु प्रहलाद शर्मा, राजा रेड्डी, यामिनी रेड्डी, शोभा नायडू आदि प्रख्यात नर्तकों ने भी इस शैली की प्राचीन विरासत को जीवित रखा है। कथकली। कथकली केरल राज्य का प्रचलित नृत्य है। पौराणिक महाकाव्य महाभारत के प्रसंग और संस्कृत मलयालम मिश्रित नाटक बाद में कथकली कहे गए। कथकली की वेशभूषा घेरदार सुंदर कपड़ा वाली होती है। उनके पात्रों को पहचानने के लिए उनके चेहरे पर की विशिष्ट मुखाकृति को समझना पड़ता है। इस नृत्य में नट कलात्मक मुकुट धारण करता है। नृत्य प्रस्तुति के समय एक ही तेल के दिए से रंगमंच प्रकाशित रहता है। नट पर्दे के पीछे आकर अपना संगीतमय परिचय देता है तथा तीनों लोक के पात्रों को चेहरे के हावभाव एवं हस्त मुद्रा से सजीव करता है। केरल के कवि श्री वल्लथोल स्थापित कलामंडल में कथकली कलामंडलम कृष्ण प्रसाद, शिवारमन वगैरह ने इस शैली को देश विदेश में प्रसिद्धि दिलाई। कथक नृत्य। कथन करे सो कथक कहावे, उक्ति पर से कथक आया है। महाभारत में श्री कृष्ण और गोपियों के साथ के नृत्य की कथाओं पर कथक नृत्य आधारित है। उत्तर भारत में वैष्णव संप्रदाय की श्रृंगार भक्ति के साथ कथक नृत्य का विकास हुआ है। उसमें एक पैर पर गोल गोल घूमना और नृत्य के प्रसंग प्रदर्शित किए जाते हैं। इस नृत्य में स्त्रियां चूड़ीदार पायजामा और ऊपर घेर वाला वस्त्र पहनती हैं। पंडित श्री बिरजू महाराज, सितारा देवी और कुमुदिनी लाखिया आदि ने इस कला को जीवंत रखा है। मणिपुरी नृत्य। मणिपुर की प्रजा हर उत्सव के प्रसंग पर नृत्य करती है। मणिपुरी नृत्य शैली मुख्य रूप से श्री कृष्ण की बाललीला और रासलीला पर आधारित है। मणिपुरी नृत्य शैली के लास्य और तांडव दो प्रकार हैं। इस नृत्य के समय रेशम का ब्लाउज पहन करके कमर पर पट्टा बांधते हैं तथा नीचे घेरदार हरे रंग का घाघरा कुमीन पहनते हैं। गुरु आमोबी सिंह, आतोम्बे सिंह, गुरु बिपिन सिन्हा, नैना झवेरी, निर्मल मेहता आदि ने इस नृत्य को देश विदेश में प्रसिद्धि दिलाई है। नाट्यकला। भारतीय नाट्यकला की मुख्य विशेषता मनोरंजन के साथ संस्कार रही है। नाटक का संचालन करने वाले सूत्रधार और मनोरंजन द्वारा आनंदित करने वाले विदूषक की जोड़ी ने भारतीय नाटकों को एक अलग पहचान दिलाई है। भरत मुनि रचित नाट्यशास्त्र इस कला क्षेत्र में अति प्रचलित है। नाट्यलेखन और मंचन द्वारा रंगमंच पर दृश्य, श्रव्य एवं अभिनय के त्रिवेणी संगम के साथ नाट्यकला सबको आनंदित करती है। यह आबाल वृद्ध का मनोरंजन और लोक शिक्षण करने वाली भारत की प्राचीन कला है। भरतमुनि इस कला में सभी कलाओं का समन्वय मानते हैं। वे नाट्यकला का वर्णन करते हुए कहते हैं कि ऐसा कोई शास्त्र नहीं है, ऐसा कोई शिल्प नहीं है, ऐसी कोई विद्या नहीं है, ऐसा कोई कर्म नहीं है कि जो नाट्यकला में न हो। भरत मुनि रचित प्रथम नाटक का कथानक देवासुर संग्राम था। संस्कृत साहित्य में महाकवि भास ने महाभारत आधारित कर्णभार, उरुभंग और दूतवाक्यम जैसे नाटकों की विरासत हमें दी है। महाकवि कालिदास का अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रमोर्वशीयम तथा मालविकाग्निमित्रम नाटक सबसे अधिक प्रसिद्ध रचनाएं हैं। इनके उपरांत प्राचीन काल में नाट्यकला के क्षेत्र में कई नाट्यकार हुए, जिन्होंने संस्कृत नाट्यकला को समृद्ध बनाया।
गुजरात की नाट्य कलाओं में जयशंकर सुंदरी का नाम सबसे ऊपर है। इनके उपरांत अमृत नायक, बापूलाल नायक, नंदबत्रीसी नाटक, प्राणसुख नायक, दीना पाठक, जशवंत ठाकर, उपेंद्र त्रिवेदी, प्रवीण जोशी, सरिता जोशी, दीपक घीवाला आदि का योगदान भी उल्लेखनीय है। देशी नाट्य समाज और अन्य नाट्य संस्थानों का योगदान भी महत्वपूर्ण रहा है। भवाई शास्त्रकारों ने भवाई को भाव प्रधान नाटक कहा है। भवाई गुजरात की लगभग 700 वर्ष पुरानी विशिष्ट प्रकार की नाट्य कला है, जिसे असाइट ठाकर ने शुरू किया था। सस्ते खर्च में लोक शिक्षण के साथ मनोरंजन करने वाली इस नाट्यकला को सोलंकी युग में प्रोत्साहन मिला है। ज्यादातर पर्दे के बिना अभिनय किया जाने वाला नाटक, हल्की फुल्की शैली में मनोरंजन और मंगल वाद्य के साथ संगीत प्रधान नाटक और वेश, रामदेव का वेश, झंडा झूलन का वेश, बेमेल जोड़े का वेश आदि, ये सब भवाई की विशेषता रही है। भवाई के विषयवस्तु में सामाजिक कुरीतियों के प्रतिकार का भी समावेश होता है। गुजरात में कन्या शिक्षण, बेटी बचाओ जैसे कार्यक्रमों के लिए रंगला रंगली जैसे पात्रों के साथ भवाई नाट्य प्रयोगों का आयोजन होता है। भवाई करने वाला भवाया भुंगल वाद्य बजाकर माताजी की स्तुति करता है। गुजरात के लोकनृत्य। गुजरात की लोकप्रिय प्रजा की विविध कौम और जातियों में रूढ़ियों, रीति रिवाजों और परंपराओं के अनुसार लोकनृत्य देखने को मिलते हैं। ऐसे नृत्य में आदिवासी लोकनृत्य, गरबा, रास तथा अन्य लोकनृत्य गिनाए जा सकते हैं। त्योहारों, विवाह प्रसंगों, मेला वगैरह के समय ऐसे नृत्य देखने को मिलते हैं। आदिवासी नृत्य। गुजरात के आदिवासियों में होली और दूसरे त्योहारों, विवाह अवसरों, देवी देवताओं को खुश करने के लिए और मेले में नृत्य देखने को मिलता है। ज्यादातर नृत्य वृत्ताकार स्वरूप में घूमते घूमते होता है। ढोल और रूरीगत, मंजीरा, थाली, तुरही, तंबूरा आदि वाद्य यंत्रों के साथ स्थानीय बोली में गाने के साथ यह नृत्य होता है। ऐसे नृत्यों में से चाडो नृत्य में मोर, गिलहरी, गौरैया जैसे पक्षियों की नकल होती है। डांग में भी ऐसा मालिनो चाडो तथा थाई चाडो नृत्य देखने को मिलता है। जबकि भील और कोली जातियों में श्रमहारी टिप्पणी नृत्य में मोटी लकड़ी के नीचे लकड़ी का टुकड़ा जड़ करके जमीन के ऊपर टकराकर ताल द्वारा समूह नृत्य किया जाता है। गरबा। गरबा शब्द गर्भ दीप के ऊपर से बना है। छिद्रों वाले मिट्टी के घड़े में दीपक प्रज्वलित करके रखना और फिर उसके चारों ओर या उसे सिर पर रखकर वृत्ताकार नृत्य करना ही गरबा है। समग्र गुजरात राज्य में नवरात्रि आश्विन सुदी माइनस एक से आश्विन सुदी नौ, कहीं पर सुदी दस या शरद पूनम दौरान गरबा खेला जाता है। आद्यशक्ति मां जगदम्बा की पूजा और आराधना के इस पवित्र पर्व के अवसर पर गुजराती स्त्रियां माताजी का गरबा गाती हैं। सामान्य रूप से चौक या मैदान के बीच माताजी की मांडवी बहुत सारे दिए रखने के लिए बनाई गई बड़ी दीवट जैसी रचना होती है। उसके चारों तरफ वृत्ताकार में तालियों के ताल पर और ढोल के थाप पर गरबा गाया जाता है। सामान्य रूप से गरबा में गरबा गवाने वाला और गाने वाले ढोल की ताल पर गीत, स्वर और ताल लेकर एक ताली, दो ताली और तीन ताली तथा चुटकी बजाते हुए हाथ के हिलों के साथ गरबा गाते हैं। गुजरात में गरबा के उपरांत गाई जाने वाली गरबी का संबंध अधिकांशतः श्री कृष्ण भक्ति के साथ है। गुजराती कवि दयाराम ने गोपी भाव से श्री कृष्ण प्रेम की रंगभरी गरबियों की रचना की है।
जो आज भी गुजराती स्त्रियों के कंठ से गूंजता रहता है। रास रास अर्थात वृत्ताकार घूमते घूमते नृत्य के साथ गाना। अपने यहाँ ऐसी कथा है कि भगवान श्री कृष्ण ने भक्त नरसिंह मेहता को रासलीला बताई थी। गुजरात में अधिकतर नवरात्रि तथा जन्माष्टमी जैसे त्योहारों में रास खेली जाती है। दांडिया रास यह रास का एक प्रकार है, परंतु गागर या हाड़ी लेकर रास की जाती है। वैष्णव संप्रदाय का प्रभाव बढ़ने पर रास अधिक लोकप्रिय बनी है। रास खेलने के लिए स्त्रियां कढ़ाई वाली चनिया चोली और पुरुष मिर्जाई धोती जैसे परंपरागत पोशाक पहनते हैं। गुजरात के अन्य नृत्य। एक गोफ गूंथ नृत्य। गुजरात का यह नृत्य ढोल वगैरह संगीत के ताल पर होता है। पहले मंडप, खंभे या वृक्ष के साथ डोरी बांधी जाती है। फिर नीचे समूह में खड़े नाचने वाले लोग उस डोरी के किनारे को पकड़कर एक हाथ में किनारा और दूसरे हाथ में दांडिया, बेल के आकार में एक अंदर और एक बाहर इस तरह गोल घूमते हुए गूंथने की क्रिया करते हैं और छोड़ते हैं। दो सीदियों का धमाल नृत्य। सीदी हबशी लोग मूल अफ्रीका के निवासी हैं, जो गिर के मध्य वर्तमान समय में जाम्बुर में रहते हैं। मशीरा नारियल के छिलके में कौड़ियां भरकर उसके ऊपर कपड़ा बांधना को तालबद्ध खड़खड़ाते हुए मोरपंख और छोटी छोटी ढोल के साथ गाते हुए वृत्ताकार घूमकर किया जाने वाला यह नृत्य है। सीधी लोग आरोह अवरोह के साथ हो हो करते हुए यह नृत्य करते हैं। इस नृत्य में होने वाली आवाज से पहाड़ों एवं जंगलों में प्रतिध्वनि उत्पन्न होने लगती है। पशु पक्षियों की आवाज की नकल करते हुए समूह में नृत्य करते हैं। तीन मेरायो नृत्य, पार नृत्य तथा कोलियों और मेर का नृत्य बनासकांठा के वाव क्षेत्र में सरखड़ जैसी ऊंची घास में से तोरण जैसे झुमके का मेरायो गूंथकर ढोल की आवाज के साथ तलवार के दाव पेच जैसा नृत्य मेरायो नृत्य के नाम से जाना जाता है। सुरेंद्रनगर वगैरह क्षेत्र में पार जाति के लोगों द्वारा होने वाले पार नृत्य में दांडिया या मंजीरा के साथ लय और ताल के साथ शरीर को जमीन के नजदीक लाकर बैठना होता है। यह नृत्य सागर की लहरों या उन लहरों पर हिलो लेते जहाज जैसा दृश्य खड़ा करता है। सौराष्ट्र के कोलियों के कोली नृत्य में वे सिर पर मद्रासी सिर पर बांधा जाने वाला रंगीन कपड़ा घुमावदार पगड़ी पहनते हैं, जिसके छोर पर छोटे छोटे गोल दर्पण से भरे हरे पट्टे से बांधते हैं। कमर में रंगीन कमरबंद पहनकर नृत्य करते हैं। इस तरह सौराष्ट्र के मेर तथा भरवाड़ गड़रिया जाति के नृत्य भी प्रसिद्ध हैं। इस प्रकरण में हमने देखा कि पहले की गई चर्चा अनुसार भारत की संस्कृति सर्वव्यापक और सर्वसमावेशी है। प्राचीन काल से लेकर सांप्रत समय तक विविध जातियों का आगमन और हुए परिवर्तन के अनुसार HASTKALA, गृह कारीगरी और चित्रकला तथा नृत्यकला सहित विविध ललित कलाएं विकसित हुई हैं, जो भारत के वैविध्यपूर्ण विरासत का दर्शन कराती हैं और विश्व में भारत की अमिट छाप छोड़ती हैं।